स्वागत है दोस्तों आपका अपनी क्लास शमीम सर की क्लास में। आज हम बात करने वाले हैं साइंस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जो टेंथ क्लास में लगभग हर वर्ष बोर्ड में पूछा जाता है। क्वेश्चन है हमारा punrudhbhawan और मुकुलन में क्या अंतर होता है। तो आइए आज का आंसर शुरू करते हैं। सबसे पहले हेडिंग डालेंगे punrudhbhawan. जब किसी एक कोशिक या बहुकोशिक जीव का कोई अंग कट जाने पर वह जीव उसी स्थान पर उस अंग को पुनः विकसित कर लेता है, यह प्रक्रिया punrudhbhawan कहलाती है। मतलब अगर किसी जीव का कोई अंग कट जाता है और उसी की जगह जो है उसका दूसरा अंग वो जो है जम जाता है, कुदरती जम जाता है या अपने आप विकसित कर लेता है, तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? punrudhbhawan कहलाती है। जैसे इसका एक उदाहरण है प्लेनेरिया, और इसका ये चित्र बना देंगे, ठीक है। दूसरा हेडिंग डालेंगे मुकुलन। देखिए जब किसी जीव के उदर भाग में एक उभार, उभार कहते हैं मतलब मुकुल, विज्ञान में कहते हैं उभार को कहते हैं मुकुल। जब किसी जीव के उदर भाग में कोई उभार मतलब मुकुल उत्पन्न हो जाता है और यह मुकुल धीरे धीरे वृद्धि करके उस जीव का रूप ले लेता है और उस जीव से अलग हो जाता है, ठीक है, तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? मुकुलन कहलाती है। जैसे हाइड्रा हो गया, यूग्लीना हो गया, इनमें ये मुकुलन पाया जाता है। एक जीव से दो जीव, तीन जीव इस तरह से बन जाते हैं। तो इस तरह का ये चित्र बना देंगे जैसा ये दिखाया हुआ है, और आपका ये आंसर पूरा हो जाएगा। तो ये आंसर था हमारा punrudhbhawan और मुकुलन में क्या अंतर है। तो मैं समझता हूँ बड़े ही सरल भाषा में हमने आपको समझाया है, आपको समझ में आया होगा। इसी तरह के सरल आंसर के लिए, इम्पोर्टेंट आंसर्स के लिए और टेंथ बोर्ड में 90 प्लस मार्क्स सिक्योर करने के लिए हमारे इस चैनल को देखते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। मैं था शमीम अहमद सैफ़ी और आप देख रहे थे आपकी अपनी क्लास शमीम सर की क्लास। जय हिंद, जय भारत।